Hello dear students, I hope आप लोग अच्छे और ठीक होंगे और अपनी पढ़ाई और preparation भी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो जैसा कि हमने कहा था mock test 1 एंड 2, तो mock test 1 यहाँ पे हो चुका है हमारे telegram group में। अगर आपने किया नहीं है तो आप telegram group में जाएंगे तो वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा mock test को का। तो उसी mock test को हम लेके आए हैं आज डिस्कस करने आप सबके सामने। हम यहाँ पे देखेंगे कि उसका राइट आंसर क्या है और प्रॉपर एक्सप्लेनेशन क्या है। और ये मॉक्स मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQ होने वाला है फॉर द CUET और DUET। तो जो भी msc entrance के एग्जामिनेशन है, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप लोग देखेंगे ये क्वेश्चन तो काफ़ी एक ऐसा बनाया गया है कि आपको एग्जाम लेवल का फील दे पाए, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है एडिबल एल्गा इज, तो इनमें से कौन सा एडिबल एल्गा है? तो देखिए ये तीनों आप खा नहीं सकते, इनका ये वेलोनिया का तो यूज करते हैं मेम्ब्रेन परमिबिलिटी में, और वालवाक्स जो होता है रोलिंग एल्गा होता है, सिनोबियम होता है वहाँ पे, कारा जो होता है यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट का डिपोजिशन, ग्लोब्यूल और न्यूक्लियल देखने को मिलता है, ठीक है, और नोड इंटरनोड भी होता है। पोरपायरा जो है वो रेड एल्गी है जिसको हम खाते हैं, ठीक है, <clears throat> निरोरी ऐसे नोरी करके फूड वूड है। अगला क्वेश्चन है हैमरलिंग एक्सपेरिमेंट ऑन। तो देखिए हैमरलिंग ने अपना एक्सपेरिमेंट किया था यूनिसेलुलर ग्रीन एल्गा एसिटेबुलेरिया पे। इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट करके न्यूक्लियोसाइटोप्लाज्मिक न्यूक्लियस इन हेरिडिटी में अपना रोल बताया था कि न्यूक्लियस जो होता है हेरिडिटी में रोल प्ले करता है। उन्होंने स्टाक को कट किया, हेड को कट किया, ऐसे करके एक्सपेरिमेंट किया था और हैमरलिंग बताया कि जो होता है nucleus play role in heredity. अगला क्वेश्चन है यूरिडोस्पोर ऑफ पक्सीनिया आर. तो पक्सीनिया का जो यूरिडोस्पोर होता है वो यूनिसेलुलर होता है, हम्म, यूनिसेलुलर होता है और बाई न्यूक्लिएट होता है। तो ये क्वेश्चन कहीं अभी पीवाईक्यू में आई थिंक असम औसम के किसी एंट्रेंस में आया था। अगला क्वेश्चन है फास्टेस्ट, फास्टेस्ट एसिलरेटिंग ऑर्गेनिज्म। तो ये Guinness world of the book record से क्वेश्चन है। तो फास्टेस्ट एसिलरेटिंग ऑर्गेनिज्म है वो आपका जो है पीलोबोलस, एक फंजाई है जो कि अपना स्पोर बहुत ही तेज़ी के साथ रिलीज करता है, तो इसे फास्टेस्ट एसिलरेटिंग एंजाइम ऑर्गेनिज्म बोलते हैं। ओके, फास्टेस्ट एसिलरेटिंग ऑर्गेनिज्म। अगला क्वेश्चन है फाइंड इनकरेक्ट वन। तो फार-, भारद्वाज जो है एल्गोलॉजी से संबंध रखते हैं। आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि वाई भारद्वाजा ने कौन सा एल्गी डिस्कवर किया था, उसका नाम आपको बता दूं तो डी से है, <laughs> ठीक है। डी डी पंत आपको पैलियो बॉटनी से है, माहेश्वरी एम्ब्रियोलॉजी से, धतूरा एनोक्सिया के ऊपर काम किया। लेकिन एमओपी एंगर जो है ब्रायोलॉजी से नहीं है, ये एल्गोलॉजी से ही है, तो यही करेक्ट होगा इसका। अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, sieve like cell are found in. Sieve like cell मतलब कि एक प्लेट लाइक द बहुत ऐसे सीव लाइक मतलब आ, मैं आपको सीव लाइक समझ सकते हैं, बहुत ही चद्दर नुमा टाइप का जो पतली झिल्ली के समान हो, वो होता है आपका लेमिनेरिया में। अगला क्वेश्चन है ग्रेसियोफुलविन एंटीफंगल एंटीबायोटिक का किससे मिलता है? तो ग्रेसियोफुलविन बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, वो मिलता है पेनिसिलियम ग्रेसियोफुलविन और निग्रोस्पोरा ओराइजी से, ठीक है, ये याद करिएगा निग्रोस्पोरा। अगला क्वेश्चन है how does Phytophthora differ from Pythium. तो देखिए जो, अ, हास्टूरिया जो होता है वो आपका फाइटोप्थोरा में नहीं होता है, ठीक है, वो पाइथियम में होता है, तो यही डिफरेंस है इनके में। अगला क्वेश्चन है which are the following fungal group belong to phylum Stenophylla. तो स्टेमिनोपिला पे कौन बिलोंग करता है? वो बिलोंग करता है ऊमाइकोटा। ऊमाइकोटा का फंजाई जो है स्टेमिनोपिला से बिलोंग करते हैं, ठीक है। ये सब क्वेश्चन आप थोड़ा देखिए, गूगल वूगल कीजिए, इनके बारे में पढ़ाई कीजिए। और अगला क्वेश्चन है identify a fungal genus from following represent isomorphic alternation of generation. देखिए ये तीनों जो है ये आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं करते हैं। यूलोमाइसिस जो है, यू एलोमाइसिस वो करता है आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन। आप बताइए आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन मतलब कि, अ, उसका जो गैमेटोफाइट और स्पोरोफाइट के बारे में करते हैं, लेकिन फंजाई के टर्म में क्या आइसोमॉर्फिक का आप समझते हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following fungal genera has monoplanatic zoospore. तो देखिए डिप्लेंटिज्म, डिप्लेंटिज्म का मतलब होता है कि, अ, दो, दो बार फ्लैजला, मतलब दो बार अपना एक्टिवली मूविंग फेज एक्वायर करना। फ्लैजला दो बार अपना मूवमेंट शो करता है, मतलब एक बार मूवमेंट करके गया, फिर कुछ देर के लिए रुक गया, फिर उसमें मूवमेंट आती है, तो वो होता है डिप्लेंटिज्म जो कि सेप्रोलेग्निया में होता है। लेकिन मोनोप्लेनेटिज्म जो होता है आपका एल्बुगो और फाइटोप्थोरा में होता है, तो ये राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है ग्राम स्टेनिंग इज टेक्निक किस टाइप का है? ग्राम स्टेनिंग टेक्निक जैसा कि आपको पता है क्रिश्चियन ग्राम ने 1884 में दिया था, तो इन्होंने, अ, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव को डिफ्रेंशिएट करने के लिए डिफरेंशियल स्टेनिंग दिया था। यहाँ पे जैसे कि काउंटर स्टेन, ठीक है, काउंटर स्टेन कौन है बताइए, फिर मॉर्डेंट का यूज, ऐसे ऐसे करके, अ, किया था उन्होंने। हम्म, अगला क्वेश्चन है which, which of the following use for media solidification. तो मीडिया जो यूज करते हैं सॉलिडिफाई करने के लिए, आप लैब में काम किए होंगे तो देखेंगे एगार को वहाँ पे गर्म करके एगार से सॉलिडिफाई मीडिया को किया जाता है जो लिक्विड फॉर्म में रहता है। एस्कोस्पोरा ऑफ न्यूरोस्पोरा फॉर्म इन, तो न्यूरोस्पोरा का जो फ्रूटिंग बॉडी होता है भाई वो ना क्लिस्टोथेसिया होता है, ना एपोथेसिया होता है, ना एस्कोस्ट्रोमा होता है, वो होता है पेरीथीसिया, ठीक है, पेरीथीसिया पाया जाता है न्यूरोस्पोरा में। तो एस्कोस्पोर जो होते हैं पेरीथीसियम में बनते हैं ना। आप कमेंट सेक्शन में बताइए एस्कोस्ट्रोमा के बारे में जानते हैं आप, क्या होता है एस्कोस्ट्रोमा? अगला क्वेश्चन है लेप-, लेप्रोस लाइकेन आर. तो देखिए लेप्रोस लाइकेन क्या होता है, देखिए क्रस्ट लाइक क्रस्टोज होगा, पेंडुलस आपका फ्रूटिकोज होगा, लीफ लाइक भी फ्रूटिकोज में आएगा। जो आपका ये होता है लेप्रोस, ये स्केल लाइफ होता है, तो scale like is the correct answer here.
अगला क्वेश्चन है many scientist consider algal fungal relationship in lichen as helotism. तो हेलोटिज्म का मतलब क्या समझते हैं आप? तो वहाँ पे मास्टर और स्लेव रिलेशनशिप होता है, मतलब एक मास्टर होता है जो खाना सारा चीज़ करता है और दूसरा होता है स्लेव। तो आप एक चीज़ हमें बताएंगे कि इसमें एल्गी फंजाई में कौन मास्टर होता है, कौन स्लेव होता है। देखिए कमेंट में आप ना एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे, कमेंट करेंगे तो मुझे भी पता चलेगा कि आप सब एक्टिव हैं और मुझे भी एक तरह का मोटिवेशन मिलेगा कि आप सब अगर रिस्पॉन्स करें तो मैं भी आप सबके प्रति रिस्पॉन्स करूं और अच्छा से अच्छा कंटेंट लाऊं, वीडियो बनाऊं अच्छा से अच्छा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। Which of the following is absent from a sphagnum sporophyte. तो देखिए स्फैग्नम का स्पोरोफाइट देखेंगे तो वहाँ पे सीटा एब्सेंट होता है, सिंपल क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन मार्केंसिया प्रोसेस प्रोसेसेस। तो देखिए मार्केंसिया जो होता है ये ब्रायोफाइट है। तो देखिए यहाँ पे एसिमिलेटरी फ्लेम विदाउट एयर पोर है यहाँ पे, तो विदाउट वाला होगा नहीं, एयर पोर होता है वहाँ पे। तो विथ एयर पोर पार्टियर मतलब बटा हुआ एयर चैम्बर होता है, उसके पास एयर पोर भी रहता है, तो बी सही होगा इसका। अगला क्वेश्चन है chlorenchyma is known to develop in moss. तो क्लोरेनकाइमा कहाँ पे होता है? तो मास यहाँ पे दिया है तो क्लोरेला होगा नहीं, एस्परजिलस होगा नहीं, पाइन, बड़ी सिंपल है। मास जब वहाँ वहाँ ही दे दिया तो स्पोर कैप्सूल ऑफ मास है, तो बहुत ही सिंपल है। अगला question, a cavity form by the disintegration of protoxylem. तो देखिए कॉर्टेक्स में बनेगा तो वेलेकुलर कहलाएगा, और अगर जाइलम वाइलम वेस्कुलर बंडल में बन रहा है तो वो क्रैनियल कैनाल, तो ये क्रैनियल होगा इसका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है the only pteridophyte which has lactiferous element in the stem is. तो लैटिफेरस एलिमेंट जो सेक्रेशन में हेल्प करते हैं कोई भी चीज़ का, लैटेक्स वैटेक्स कुछ भी, तो वह रेगनलेडियम में, डाइफिलम में मिलता है। ओके, अगला क्वेश्चन है Selaginella is characterised by the presence of. तो सिलेजिनेला देखिए, सिलेजिनेला से मोस्टली यहीं से क्वेश्चन बनता है कि सिलेजिनेला जो होता है हेट्रोस्पोरस होता है, वहाँ पे राइजोफोर आर्गन सुई जेनेसिस देखने को मिलता है, लिग्यूल लीफ के नीचे देखने को मिलता है, और इंडोडर्मी जो होता है ट्रेबेकुलेट होता है। ठीक है, तो ये सही होगा बी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, याद कर लीजिएगा। What is true for Pinus. तो देखिए मैनोजाइलस तो आपका साइकस में होता है, ए वाला होगा नहीं, पिक्नोजाइलस हो सकता है। ठीक है, ओके, पिक्नोजाइलस इक्टोमाइकोराइजा ये सही है। पाइनस के सीड के जर्मिनेट करने के लिए एसोसिएशन माइकोराइजा का बहुत ज़रूरी है। सी नहीं होगा, डी नहीं होगा, मैनो होगा नहीं, कंपाउंड लीफ डॉर्सो, ठीक है, कंपाउंड लीफ नहीं होता। अगला है which of the following character are common in fern and Cycas. तो फर्न और साइकस में क्या कॉमन है आपको सबको पता है? फर्न एंड साइकस में यही कॉमन है कि यहाँ पे सर्सिनेट वेनेशन और कंपाउंड लीफ देखने को मिलता है।
क्वेश्चन है कि point out the correct statement, sporangia Pinus are WhatsApp.
winged shape, तो विंग शेप होता है स्पोरेंजिया पाइनस का, ओके कर सकते हैं। Microspore of Cycas are boat shaped, तो ये दोनों सही है, तो इसका राइट आंसर जो होगा ए एंड सी बोथ होगा, ठीक है, A and C is both for these question. अगला चलिए क्वेश्चन देखते हैं। The Gondwana flora of India represent period from, तो गोंडवाना फ्लोरा जो था इंडियन का हाई बायोडाइवर्सिटी रीच था, तो वो अपर कार्बोनिफेरस टू जुरासिक तक देखा गया बहुत अच्छे से flora is. The evolutionary history in which one of the following period did not flowering plant make their first did the did not नहीं है did the मतलब पूछ रहा है कि फ्लावरिंग प्लांट कब अपीयर हुए थे, तो फ्लावरिंग प्लांट कब आए थे? आए थे आपके Cretaceous period of the Mesozoic era. तो पहला ही इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आप सब आंसर गेस करते चलिए, ठीक है। मैं जब बता रहा हूँ तो उसके पहले आप आंसर सोचिए कि ए होगा कि बी होगा। जब मैं बता रहा हूँ तो आप अपने आंसर से मैच कीजिए ना। अगला question, when the chromosome are straight and placed at right angle in the spindle of mitotic metaphase the chromosome must be. तो मेटाफेज में जब जैसे ये आपका सेल होता है, यहाँ पे क्रोमोसोम एकदम ऐसे ऐसे अरेंज हो जाते हैं, तो ये किस तरह क्रोमोसोम होते हैं? ये होते हैं मेटासेंट्रिक, जहाँ पे सेंट्रोमियर एकदम बीच में होता है ना। अगला question, regarding regarding mitosis and cytokinesis one difference between higher plant and animal that is the, तो देखिए प्लांट में जब क्या बनता है, सेल प्लेट बनता है, और एनिमल में सेल फरो बनता है, यही डिफरेंस होता है। तो देख लिए किसमें है, अ सेल प्लेट बिगिन, यही है, सी वाला सही होगा। हम्म, चलिए अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं। Feulgen reagent technique use for, तो ये फुलगन जो रिएजेंट है या स्टेनिंग है वो न्यूक्लियस को कलर करने के लिए यूज होता है। हम्म, माइटोकॉन्ड्रिया के लिए जैनस ग्रीन का यूज करते हैं। क्लोरोप्लास्ट के लिए बताइए क्या होता है, सेल वाल को कलर करने के लिए क्या होता है बताइए। अगला क्वेश्चन है रिगार्डिंग माइटोसिस, वही क्वेश्चन रिपीट हो गया है गलती से मैं ध्यान नहीं दिया, तो इसका भी सी ही होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। The cytological proof of crossing over was provided by the Stern in Drosophila and Craner and McClintock in corn by utilizing following chromosome aberration. देखिए मैक्लिंटॉन आ गए ना, हम्म, तो मैक्लिंटॉन आ गए तो किसका यूज किए थे इन सबने, इस सबने स्टडी किया था ट्रांसलोकेशन का, ठीक है, ट्रांसलोकेशन जंपिंग जीन का स्टडी किया था। When two dominant gene A B are one chromosome and two recessive are on the other homologous chromosome, the link relationship आजकल देखिए प-, जो अगर जैसे पेरेंट्स है, पेरेंट्स की तरह ही प्रोजेनी आ जा रहे हैं, ए बी ए बी अगर ऐसे साथ में आ रहे हैं दोनों, मतलब डोमिनेंट डोमिनेंट के साथ रिसेसिव रिसेसिव के साथ, तो कपलिंग फेज इसे बोलते हैं ना। अगर अलग अलग वही हेटेरोजाइगोट आता है तो ये क्या कहते हैं, रिपल्सन बोलते हैं इसको। हम्म, लिंकेज में दो फेज, कपलिंग एंड रिपल्सन।
अगला, विद द रेफरेंस ऑफ, देखिए इतना बड़ा क्वेश्चन है, पढ़ने का जरूरत नहीं है। अगर दस परसेंट रिकॉम्बिनेशन आ रहा है, ठीक है, जितना परसेंट रिकॉम्बिनेशन आएगा उतना मैप यूनिट होगा। तो ये सब क्वेश्चन एकदम सिंपल होते हैं, ठीक है। टेन पेयर रहे तब भी और, अ, टेन, अ, परसेंट रिकॉम्बिनेशन आए तब भी टेन मैप यूनिट, ओके। अगला question, which are the following plant is being use model study for, uh, development of zygotic embryogenesis. तो भाई Arabidopsis thaliana, Drosophila of the plant kingdom इसे भी बोलते हैं। हम्म, अगला क्वेश्चन चलिए देखते हैं, डीजेनरेंसी ऑफ कोडॉन। तो देखिए डीजेनरेंसी का क्या मतलब होता है, अच्छे से सुनिए। डीजेनरेंसी का मतलब होता है कि वन अमीनो एसिड के लिए कई कोड काम करे, okay, more than one codon for one amino acid ना। जैसे अल्यूसिन बहुत सारे के लिए छः भी हैं, चार भी हैं, दो भी है, एक भी है, तो ऐसे। अगला है द प्रूफ रीडिंग ड्यूरिंग, जब डीएनए रिप्लिकेशन होता है तो प्रूफ रीडिंग के लिए क्या कैसे होता है, वहाँ पे थ्री, थ्री प्राइम से फाइव प्राइम एक्सो न्यूक्लियस, देखो इंडो तो होगा नहीं भैया ना, और फाइव से थ्री नहीं होता तो बचा ये थ्री प्राइम से, से फाइव प्राइम, तो ये वन एंड थ्री पॉलीमरेज करते हैं। Which are the following four statement, four statement is correct, following four, following statement four नहीं होगा, following statement is correct, four नहीं होगा यहाँ पे। तो leading strand, uh, is synthesize in fragment, नहीं भाई वो लैगिंग होता है, लैगिंग जो होता है वो फ्रैगमेंट में होता है। DNA fragment synthesize initiated by DNA, by DNA primer, नहीं, leading and lagging strand are synthesize in different manner because DNA are anti parallel. तो ये मोस्ट करेक्ट ये होगा, जैसे लीडिंग में कंटिन्यूअस होता है, लैगिंग में डिसकंटिन्यूअस होता है, तो ये ऐसा ही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, which one of the following statement is incorrect. Okay, इसमें से इनकरेक्ट कौन है? लीडिंग स्ट्रैंड सिंथेसाइज फाइव प्राइम थ्री सही है, lagging strand is synthesize by back switching process, तो ये भी सही है। हम्म, बैक स्विचिंग का मतलब समझ रहे हैं ना, ये आपका होता है तो यहाँ देखिए यहाँ से हो गया तो एक, एक खंड यहाँ पे, एक पार्ट ऐसे ऐसे सिंथेसाइज होता है, बाद में इसको लाइगेज से फिल किया जाता है। DNA polymerase can directly synthesize new chain of DNA, भाई ऐसा नहीं है, उसको आरएनए प्राइमर चाहिए, जब तक आरएनए प्राइमर नहीं देंगे, टेम्पलेट नहीं देंगे, वो काम नहीं करेगा, तो ये गलत हो गया, सी होगा सही। Amylose is a polymer of glucose, तो एमाइलोज जो होता है, एमाइलोज और एमाइलोपैक्टिन स्टार्च में मिलते हैं। तो एमाइलोज में जो आप देखेंगे अल्फा वन फोर रहता है, और एमाइलोपैक्टिन में देखेंगे तो अल्फा वन फोर के साथ साथ अल्फा वन सिक्स भी होता है। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। Chloroplast distribution in photosynthesizing cell is the govern by blue light sensing phototropin two when the cell are irradiated with the high intensity of the blue light. देखिए जब किसी भी क्लोरोप्लास्ट प्लांट, प्लांट पे हाई लाइट पड़ता है तो वो कुछ अपना लाइट से बचने के लिए क्लोरोप्लास्ट मूवमेंट शो करता है ना, तो, अ, क्या करता है जब हाई लाइट इंटेंसिटी होता है तो फोटोट्रोपिन टू क्या करता है, और क्लोरोप्लास्ट देखिए ऐसे ऐसे आपका सेल हो गया तो यहाँ पे क्लोरोप्लास्ट है तो क्या करता है क्लोरोप्लास्ट मूव करके ये साइड वाल पे आ जाते हैं, इधर का इधर, इधर का इधर, तो साइड लाइन पे चिपक जाते हैं, तो move from the side wall. Okay, अगला क्वेश्चन है, when the effect of two four D on mitochondria, what two four D का क्या है? टू फोर डी क्या है? एक अनकपलर है। तो आपको दो चीज़ क्लियर होना चाहिए, अनकपलर और इनहिबिटर। इनहिबिटर क्या करता है कि एटीपी सिंथेसिस को ब्लॉक करता है, मतलब इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसपोर्ट चैन को ख़त्म करेगा, फिर एटीपी सिंथेसिस अपने आप हो जा, रुक जाएगा। लेकिन टू फोर डी क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम को कुछ नहीं करता, वो प्रोटॉन ग्रेडियंट को ही इनहिबिट करता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, block ATP synthesis without inhibiting electron transport by dissipating proton gradient. तो प्रोटॉन ग्रेडियंट को टू फोर डी इनहिबिट कर देता है, बट ई टी एस चलता रहता है, तो ये सही होगा। समझ में आया ना? अनकपलर और इनहिबिटर क्या होता है? अनकपलर माने वो बस प्रोटॉन ग्रेडियंट पे काम करता है, और इनहिबिटर पूरा इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम को ही ख़त्म कर देता है। जैसे अब मैं कहूँ कि साइनाइड, साइनाइड दे दोगे भैया ख़त्म, कॉम्प्लेक्स फोर गया, काम ख़त्म, आदमी भी ख़त्म। हम्म, अगला question, a plot V max versus V, मतलब V I initial velocity V velocity enzyme catalysis straight line. देखिए भैया स्ट्रेट लाइन है ना, स्ट्रेट लाइन आ रहा है तो ऐसे आप करेंगे तो ये स्ट्रेट लाइन हमेशा ऐसे, मतलब एंजाइम भी दे रहे हैं, सबस्ट्रेट भी दे रहे हैं, रिएक्शन आ रहा है, तो उससे आप वी मैक्स भी निकाल सकते हैं, वेलोसिटी भी इससे निकाल सकते हैं, यहाँ आधा रहेगा तो ये के एम भी आप निकाल सकते हैं, और टर्नओवर नंबर भी निकाल सकते हैं कि एक मिनट में ई, ई, ई एंजाइमोआ कितने सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में बदल दे रहा है, तो सब इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, which of the following enzyme is a mitochondrial marker enzyme. तो देखिए भैया मार्कर एंजाइम का होता है ना कि जैसे, अ, मार्कर एंजाइम जैसे कि, अ, जो एंजाइम जिस ऑर्गेनेल में सबसे ज़्यादा पाया जाए, जैसे एसिड फास्फेटेज जो है वो लाइसोसोम का है, साइटोक्रोम बी फाइव जो है वो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का है, माइटोकॉन्ड्रिया का succinic dehydrogenase, succinic dehydrogenase enzyme जो है, सक्सिनिक नहीं कार्बोनिक डी, शायद यही है कार्बो सक्सिनिक। आप बताइए टर्नओवर नंबर ज़्यादा किसका होता है? लाइसोजाइम का सबसे कम होता है, और मेरे हिसाब से लगता है कि वो आरबीसी में पाया जाता है, और मेरे हिसाब से वो, अ, कार्बोनिक डी, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम है। हाँ, कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम जो होता है उसका टर्नओवर नंबर बहुत ज़्यादा होता है, वो एक मिनट में 2000 मॉलिक्यूल को, अ, सबस्ट्रेट से प्रोडक्ट में बदलता है, जबकि लाइसोसा-, लाइसोजाइम 2 मिनट में एक मॉलिक्यूल को बदलता है ना। तो आप टर्नओवर नंबर समझ रहे हैं ना। टर्नओवर नंबर का मतलब होता है कि एक सबस, एक एंजाइम पर मिनट कितने सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में बदल दे रही है। हम्म, जैसे विराट कोहली 6 बॉल पे कितना, अ, छक्का मारता है, that is like the turnover number. और turnover number depend on the active site, जितना ज़्यादा एक्टिव साइट होगा उतना ज़्यादा टर्नओवर नंबर होगा, समझ गए ना। चलिए अगले क्वेश्चन चलते हैं। Presence of nitrate around the root of legume plant. तो देखिए भैया लेग्यूम, लेग्यूम जो होते हैं उन, उनमें, अ, ये नोड्यूल फॉर्मेशन क्यों होता है?
नोड्यूल फॉर्मेशन इसलिए होता है क्योंकि वो वहाँ पे वो नाइट्रोजन का फिक्सेशन करना चाहते हैं, लेकिन वहाँ पर पहले से नाइट्रेट दिए हैं आप, तो उसको क्या ज़रूरत है नोड्यूल बनाने का, आराम से उसको मेहनत नहीं करना पड़ेगा, नाइट्रेट ले लेगा। तो अगर कहीं भी लेग्यूम के पास नाइट्रेट रहेगा तो वो रूट नोड्यूल फॉर्मेशन को इनहिबिट करेगा, ठीक है, रोकेगा कि भाई अब ज़रूरत नहीं है, एनर्जी बचा के रखें, गर्मी उर्मी पड़ेगी तो ठंडी के लिए काम आएगी। हम्म? अगला क्वेश्चन है, rapid and irreversible cell elongation occur commonly in plant but not in animal, this is different due to. तो ऐसा ये देखिए, हमें बचपन में ये क्वेश्चन मिलता था, सोचते थे यार कि यार ये हम लोग खाते हैं एक आध महीने मस्त से एक्सरसाइज करते हैं तो मोटे हो जाते हैं <laughs> लेकिन ये प्लांट है यार, एक बार मोटा हो गया तो कभी पतला होने का नाम ही नहीं लेता, उसी पे टिक जाता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए होता है भाई, उसके पास होता है सेल वाल, हमारे पास सेल वाल नहीं और वैक्यूल है। वो लोग अपना काम करके वैक्यूल में पानी इकट्ठा करके सेल वाल को, अब सेल वाल को तो बैक नहीं कर, हमारा सेल मेम्ब्रेन है, पिचक जाएगा सेल। तो लार्ज वैक्यूल होता है, सेल वाल होता है, यही डिफरेंस, यही कारण है कि प्लांट जो होता है मोटा होके वो पतला नहीं हो पाता, हम हो जाते हैं सेल वाल। अगला क्वेश्चन है कि एटीपी सिंथेसिस के लिए कौन सी थ्योरी एक्सप्लेन करती है? तो लिपमान ये एटीपी सिंथेसिस के लिए होता है, एटीपी साइकिल के लिए लिपमान थ्योरी है, एटीपी कैसे हमारे बॉडी में बन रहा है। लोहमान ने 1920 में एटीपी का खोज किया था, लिपमान ने एटीपी साइकिल दिया था। हाँ, फीसर लॉक एंड की थ्योरी था कि मतलब उन्होंने बताया था कि एंजाइम कैसे काम करता है, कैसे बाइंड करता है सब। Koshland induced fit theory, buttressing group, catalytic group वो था। मिचेल कीमोऑस्मोटिक थ्योरी 1976 में आया था, तो यही एक्सप्लेन करता है कीमोऑस्मोटिक एटीपी सिंथेसिस कैसे होता है। लिपमान का मैं कहूँ कि एटीपी साइकिल वाला तो लिपमान वाला हो जाएगा, याद रखेंगे ना। अगला क्वेश्चन है, typical morphological defect routinely used in genetic screen to identify novel gene in signal transduction pathway. Which of the following morphology has been used to decipher ethylene signaling pathway? तो एथिलीन हार्मोन आ गया, तो एथिलीन का आप अगर पता करना चाहेंगे कि एथिलीन कैसे काम करता है, उसके लिए एक होता है triple response test, triple test है, ट्रिपल रिस्पॉन्स। उसके लिए क्या टर्म होता है, जैसे ये टेस्ट का होता है, हम आपको बताते हैं। छोटा मोटा करलू, छोटा मोटा एंड करलू, छोटू मोटू करलू। हम्म, तो क्या होता है, जहाँ पे एथिलीन, एथिलीन रहता है ना, अगर एथिलीन कोई भी प्लांट में लग गया तो मैं आपको बताता हूँ, तो क्या होता है, प्लांट जो होता है छोटा हो जाता है ना। देखिए ये प्लांट हम बना रहे हैं, हमें आता नहीं है, और ये गर्थ में मोटा हो जाता है, ये जो है ना मोटा इधर से होता है, और करलू ये लिफवा जो है ना कर्ल ऐसे कर देता है। तो एथिलीन जहाँ पे रहेगा वो प्लांट जो रहेगा वो हाइट में छोटा रहेगा, उसका जो रहेगा इंटरनोडल जो रहेगा यहाँ पे नोडल इलोंगेशन होगा, इंटरनोडल नहीं नोडल, नोड जो रहेगा स्वेलिंग ऑफ नोड हो जाएगा, लीफ जो रहेगा वो कर्ल हो जाएगा। तो ये एथिलीन का यही टेस्ट होता है। जैसे कोई प्लांट है, आप एथिलीन इसको दे रहे हैं तो ये प्लांट बढ़ेगा नहीं, ये छोटा रह जाएगा, मोटाई बढ़ जाएगी और लीफ कर्ल हो जाएगा। तो यही इसका और जैसे अलग अलग हार्मोन है, जैसे ऑक्सीजन के लिए अवीना कर्वेचर टेस्ट, लाइट दे रहे हैं तो कर्व हो रहा है तो अमीना कर्वेचर टेस्ट, जिब्रेलिन के लिए वो बायो एसे जो होता है माल्ट वाला एमाइलेज सिंथेसिस का, साइटोकाइनिन में रिचमंड लैंग इफेक्ट, क्लोरोफिल जो ऐसे कर रहे हैं किसी पत्ती को एथिलीन में डुबा के, सॉरी साइटोकाइनिन में डुबा के रख रहे हैं तो वो हरा ही रह रहा है। तो यही सब है। बायो एसे, बायो एसे मतलब कि किसी चीज़ का पता लगाना कि कैसे काम करता है। हम्म, समझ में आ रहा है ना? अगला क्वेश्चन है perception of blue light in plant का। तो देखिए ब्लू लाइट क्या होता है, ब्लू लाइट के बारे में आप लोग ये क्वेश्चन बहुत लोगों ने गलत किया। ब्लू लाइट भैया स्टोमेटा को ओपन करता है, ठीक है, स्टिमुलेट करता है ओपनिंग। देखिए यही से आपका हो गया था। अब ये तो इनहिबिशन नहीं होगा, ठीक है, इनहिबिशन नहीं होगा, और ये तो ठीक है कह, कह सकते हैं, लेकिन most correct inhibition of cell elongation. जो ब्लू लाइट होता है सेल इलोंगेशन को रोकता है और स्टोमेटा को ओपन करवाता है। ओके, अगला क्वेश्चन है plant have evolved with multiple photoreceptor which can perceive wavelength of light, which one of the following statement is correct about specificity of photoreceptor. तो देखिए यहाँ पे दिया है phytochrome A can perceive far and far red light and blue light. तो phytochrome A far red light को एब्जॉर्ब कर सकता है, ब्लू लाइट को, एकदम करेक्ट बात है, गूगल भी कर सकते हैं कहीं से। Phytochrome C can perceive far red light नहीं भैया, ये रेड लाइट को एब्जॉर्ब करता है। Cryptochrome one and phytochrome B responsible for perceiving blue light, phytochrome B जो होता है वो रेड लाइट के लिए होता है, ठीक है, तो ये गलत है। Phytochrome B predominantly perceive far red नहीं, रेड होगा, तो ये गलत। तो ये ए ही सही होगा। फाइटोक्रोम अच्छे से जाके पढ़िए, फाइटोक्रोम में P R D domain, H K R D domain, ठीक है, कौन कौन से डोमेन है सारा चीज़, हम्म, पढ़ोगे ना। अगला question, the length of width, the length and width of the medullary ray in wood by seen in a. देखिए एक ट्रांजिशनल, ट्रांजेनाइटल लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन होता है जो सी वाला, तो ये क्या होता है, जैसे ई कोनो प्लांट है, आप देखना चाहते हैं कि, अ, लेंथ और विड्थ, तो आप इसको एक बार ऐसे काटेंगे फिर ऐसे काटेंगे, ठीक है, ऐसे काट के निकाल देंगे, तो ये ट्रांजेनाइटल सेक्शन होता है ना, ट्रांजेनाइटल लॉन्गिट्यूडनल, ट्रांजेनाइटल लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। तब आप देखिए ऐसे विड्थ भी काउंट कर लेंगे, ऐसे लेंथ भी कर लेंगे, तो टी एल एस। अगला question, a concentric amphivasal vascular bundle. Amphivasal भैया xylem surround phloem, centrally located phloem पहिलका होगा। अगला क्वेश्चन, ई है कैलेज एंजाइम। देखिए एंजाइम हमेशा एज से ख़त्म होता है ना, एंजाइम का नाम हमेशा जैसे न्यूक्लिएज, कैलेज, फास्फोराइलेज, तो एंजाइम का एक नामनक्लेचर का रूल है भैया कि वो लास्ट में एज ही होता है, तो एज तो सब में है, ऐसे तो नहीं हुआ। रिलीज बाई कहाँ से रिलीज हुआ, टैपेटम से। और ये देखिए कैलेज यहाँ भी है, ये नहीं होगा तो यही हो गया कैलोज।
पॉलन, पॉलन ग्रेन जो होता है ना, कैलोज, बहुत सारे पॉलन ग्रेनवा होते हैं ना, तो इनके बीच में क्या होता है, ये एक ग्राउंड सबस्टेंस जो होता है कैलोज यहाँ पे ऐसे डिपॉजिट होता है, तो एक दूसरे के साथ पहले तो जुड़ के रहते हैं, फिर बाद में ये कैलेजवा आता है तो ये कैलोसवा को खा जाता है, तो पॉलन ग्रेन अलग-अलग हो जाते हैं, समझे। Which of the following is true for typical angiospermic ovule? तो एंजियोस्पर्मिक एनाट्रोपिस होते हैं, ठीक है, anatropous angiospermic micropyle funicle lie close to each other. तो क्या होता है, जैसे एनाट्रोपिक ओव्यूल, जैसे फ्यूनिकल हो गया, ये एतुआ हो गया, तो क्या हो गया, मान लीजिए फ्यूनिक ये जो भी है प्लांट बॉडी ऐसे मुड़ जाता है ना, तो ये देखिए क्या कह रहा है कि माइक्रोपाइल जो ये है वो क्लोज टू फ्यूनिकल, ये फ्यूनिकल के पास आ जाता है, तो ये एनाट्रोपस में ऐसा ही होता है, ठीक है। तो ये राइट आंसर होगा ये एनाट्रोपस के लिए बी, समझे कुछ। Secretion of tapetum that is a feature of pollen grain of insect pollinating. तो देखिए वहाँ पे जो पॉलन ग्रेन होता है ना, तो पॉलन ग्रेन के ऊपर टेप्टम कुछ ऐसे करके ऐसे ऐसे, हम्म, तो ऐसे ऐसे कुछ स्ट्रक्चर ना पॉलन कीट बनाया रहता है। तो जब आता है इंसेक्ट आपका घूमते हुए मस्त मौज करते हुए इंसेक्ट आ रहा है यहाँ पे पॉलन ग्रेन पे बैठता है ना, तो ये पॉलन कीट जो होता है ना इसके पंख वंख से चिपक जाता है, तो वो क्या होता है पॉलिनेशन में हेल्प कर देता है पॉलन कीट। पॉलन कीट एक्चुअली खाने वाला है, खाता भी है पॉलन कीट, चिपकता भी है, आप कह सकते हैं। अगला, which type of tapetum form periplasmodium structure? तो पेरी प्लाज्मोडियम स्ट्रक्चर अमीबॉइड। अगली, अगले पे चलते हैं। Adaxial and abaxial phenomena associated with Arabidopsis thaliana in which stage? तो देखिए जो प्लांट डेवलपमेंट आप पढ़ेंगे तो वहाँ पे क्या क्या होता है, ग्लोबुलर हर्ड स्टेज, टारपीडो, फिर मैचुरेशन। तो टारपीडो स्टेज आते आते आप देखेंगे कि वहाँ पे एडैक्सियल एंड एबैक्सियल सरफेस का डिफ्रेंसिएशन हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, a compound pollen grain massula is the characteristic. आप तो मसूल जो होता है कंपाउंड पॉलन ग्रेन वो आर्किडेसी में पाया जाता है, ऑप्शन के अनुसार यहाँ पे द जेनरा आगे और एक्का को दोनों को साथ में एक जेनरा में डाल दिया गया, क्यों? क्योंकि कैरियोटाइप एनालिसिस इन दोनों का किया गया तो इन दोनों में बहुत ज़्यादा सिमिलरिटी देखने को मिला गया, तो एक एगेवेसी में इनको डाल दिया गया। अगला क्वेश्चन है, which of the following is a modified green stem with one internode? तो देखिए वन इंटरनोड क्या होता है, जैसे मैं फिल ये, ये दोनों दो है तो दो में कंफ्यूज। फिलोक्लेड में क्या होता है कि जो स्टेम होता है, हम्म, स्टेम होता है वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर में बदल जाता है, ऐसे ऐसे यहाँ पे देखिए तीन चार इंटरनोड मैंने बता बना दिया, और जो लीफ होता है वो स्पाइन में बदल जाता है ना, तो ये तो इसको फिलोक्लेड कहेंगे। और क्लैडोड क्या होगा, सेम चीज़ रहेगा, उसका जो स्टेम रहेगा वो लीफ लाइक स्ट्रक्चर में बदलेगा, लेकिन वहाँ पे सिर्फ इतना पार्ट रहेगा, दो, ठीक है। ये हो गया आपका क्लैडोड, ये हो गया फिलोक्लेड, और एक हो, एक होता है फिलोड। तो ये मान लीजिए आपका स्टेम है, ये स्टेम है तो स्टेम के पास यहाँ से लीफ निकलती है ना, तो ये जो पेटियोलवा होता है यही मॉडिफाइड होके ऐसे लीफ लाइक बन जाए और फोटोसिंथेसिस करने लगे, तो इसे कहते हैं फिलोड। समझ गए तीनों तीनों कॉन्सेप्ट ना। अगला क्वेश्चन है, infinite number of free sepal and stamen are the characteristic feature of. तो देखिए आपने देखा होगा रोज, क्या देखा होगा, रोज ऐसे ऐसे करके मैं बना नहीं पाता रोज, ठीक है। मान लीजिए जैसे यहाँ पे देखेंगे बहुत सारा स्टेमेन होते हैं, हम्म, बहुत सारा होते हैं, हम्म, तो रोजेसी का करेक्टर है कि बहुत सारा पेटल होता है गुलाबी गुलाबी, स्टेमेन भी बीच में बहुत ज़्यादा होता है, ऐसे बीच में होता है, हम्म, तो रोजेसी। सिनेंड्रस स्टेमेन कहाँ पे होता है, तो आप देखेंगे कुकुरबिटेसी का स्टेमेन देखेंगे तो ऐसे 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 तीन चार ऐसे ऊपर नीचे से, हम्म, इसका एन, इसका फिलामेंट भी एक दूसरे से फ्यूज होता है और एंथर लोब भी दोनों फ्यूज होता है, तो ये सिनेंड्रस होता है। अगला क्वेश्चन है, Vitis is a tendril climber used for. तो विटीज माने अंगूर होता है भैया, और ये यूज होता है शराब बनाने के लिए। अगला क्वेश्चन है, petro plant belong to the family. Petro plant जैसे कि जट्रोफा हो गया, साइथियम इन्फ्लोरेसेंस यानी कि कौन सा फैमिली, किस फैमिली मिलता है, यू फोर बी ए सी। अगला क्वेश्चन, अब population of twenty eight hundred flower in Hardy Weinberg equilibrium and two thousand three hundred fifty two of them are red flower. तो देखिए रेड जो है, ठीक है, ये कैपिटल आर कैपिटल आर इस कैपिटल आर स्मॉल ये दोनों को मिला के दिया है twenty three fifty two. Hmm, the allele for white colour is recessive, जो स्मॉल आर जो है ये रिसेसिव के लिए है। तो पूछ रहा है फ्रीक्वेंसी ऑफ हेट्रोजाइगोट, तो इसको निकालने के लिए देखिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप करेंगे क्या, ट्वेंटी एट हंड्रेड में से निगेटिव कर देंगे इसको, तो आपका वैल्यू आ जाएगा फोर फोर एट, ठीक है। फोर फोर एट वैल्यू जब आ गया आपका, तो फोर फोर एट में आप डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी एट हंड्रेड से, इससे डिवाइड करेंगे तो आपका वैल्यू जो आएगा जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा जब उसको डिवाइड करेंगे, ठीक है। फिर जीरो पॉइंट फोर जब आ गया तो इसको one minus zero point four करेंगे तो जीरो पॉइंट सिक्स, तो ये जीरो पॉइंट सिक्स वैल्यू जो हो गया ये हो गया आपका कैपिटल आर का, और जीरो पॉइंट फोर हो गया स्मॉल आर का। हेट्रोजाइगोस जो होता है P two two P Q होता है ना, ओके, तो two into zero point six into zero point four, तो आपका जो वैल्यू आएगा वो आएगा जी जीरो ज़ीरो पॉइंट फोर एट, तो ये रहा राइट आंसर। तो ऐसे सॉल्व होता है ये, समझे ना? ना समझो तो बैक करके स्किप, स्किप करके फिर से देख लो, समझ में आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, एल्टूरिज्म क्या होता है? एल्टूरिज्म, एल्टूरिज्म जो होता है ये एक ऐसा है जहाँ पे अपना बेनिफिट ना देख के अपना नुकसान हो जाए लेकिन हमें दूसरे का फ़ायदा करवाना होता है। तो एल्टूरिज्म में जैसे ये मैं हूँ, मेरा घाटा हो जाए लेकिन आप सब हो यहाँ पे, ठीक है, आप सबका फ़ायदा मैं कराऊंगा चाहे मेरा घाटा ही हो जाए, लेकिन आप सबका फ़ायदा होना चाहिए। तो ये जो मैं कर रहा हूँ ये एक तरह का एल्टूरिज्म है, ठीक है। एल्टूरिज्म जैसे अगर आप सब हैं तो आप सब के लिए तो कम करूँगा लेकिन मेरे घर वालों के लिए ज़्यादा करूँगा, तो ये इंक्लूसिव फिटनेस होता है। जो मेरे ज़्यादा करीबी होंगे उनके लिए मैं ज़्यादा मेहनत करूँगा, समझे। अगला क्वेश्चन है, pig walk in mud killing many bug. तो कोई पिग है जो चल रही है ऐसे मड पे और बहुत किल कर रही है यहाँ पे बग को, ठीक है। तो ये एक ऐसा इंट्रैक्शन है, ये एक एमेंसिलिज्म है, ठीक है। उसका तो कोई फ़ायदा नहीं है भैया पिग का यहाँ पे चलने पे, लेकिन बहुत सारा बग को मार दे रही है, तो एमेंसिलिज्म। स्पाइट में दोनों का निगेटिव होता है, कंपटीशन में भी दोनों का निगेटिव होता है, एल्टूरिज्म में पॉजिटिव निगेटिव होता है ना। Suppose India has fastest growing population, India के पास तो कैसा होगा, अगर ग्रोइंग ज़्यादा रहेगा तो बच्चे ज़्यादा पैदा होंगे, मतलब प्री रिप्रोडक्टिव ज़्यादा होंगे देन रिप्रोडक्टिव इंडिविजुअल। अगला क्वेश्चन है, you find field mouse solid नहीं, ईट बाई या कुछ कर लें, एक माउस है, हम्म, हम्म, उसको स्नैक खा जा रहा है, फिर स्नैक को एक हॉक खा जा रहा है ना, तो फिर पूछ रहा है स्नैक क्या है, तो देखिए माउस ने खाया था ग्रास को, ये, ये फिर ये है, ठीक है। तो ये हो गया प्राइमरी कंज्यूमर, ये हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर। तो स्नेक जो है सेकेंडरी कंज्यूमर होगा, हम्म, स्नेक जो होगा सेकेंडरी कंज्यूमर होगा। In order to separate red and white blood cell which of the following method can be used. तो red and white blood cell जो है उसको आप कर सकते हैं density gradient centrifugation and fluorescence activated cells centrifugation. Density मतलब इसको अलग-अलग फ्लोरेसेंस के आधार पे एक तरह का छ-, छांटने का काम करेंगे, तो ये डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन और फैक्स करके आप फुल फॉर्म देख लेंगे। अभी मुझे थोड़ा सा इसमें अगला क्वेश्चन है प्लाज्मिड। हम्म, तो प्लाज्मिड कितना, प्लाज्मिड की कैरिंग कैपेसिटी कितना होता है, उसमें हम डिजायर्ड जीन को कितना तक ऐड कर सकते हैं, वो टू से फाइव के बी होता है। आप यहाँ पे नीचे लिस्ट भी दी गई है, देख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव से एट है तो वही होगा टू पॉइंट फाइव। फिर bacteriophage nine to twenty five K B है, ये देख सकते हैं सब। अगला क्वेश्चन है vector that do not require Escherichia coli as the host. Escherichia coli तो एग जो होता है यहाँ पे ईस्ट होता है भाई, ठीक है।
तो यही होगा राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, आप एग्रोबैक्टीरियम पढ़ेंगे तो वीर जी जिन क्या करता है, ये क्या करता है, इंडक्शन ऑफ अदर वीर जी करता है। वीर डी टू क्या करता है, ये इंडो न्यूक्लियेज की तरह काम करता है, ठीक है। एफ का काम, अ, जो होता है ये प्रोटियोसोम मीडिएटेड करता है, ठीक है। फिर तो आप जैसे पी का कर सकते हैं आप फोर और एस का थ्री, ओके। तो पी का फोर एस का थ्री, मतलब ये सही होगा ऐसे ही, और वो दोनों तो देख ही सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, these population of cricket crickets मतलब झिंगुर का है very similar but the males are courtship song that sound different, what function of difference is song likely serve is the population come in contact, ठीक है। तो कह रहा है भैया झिंगुर की दो, दो, दो प्रजातियां जो सिमिलर लगती थी, ठीक है, ये झिंगुर में बना दिया, ठीक है, ये है मेल ये है फीमेल। तो रिप्रोडक्शन करने के लिए मेल मस्त से गाना गा रहा है, ठीक है, लेकिन ये रिस्पॉन्स नहीं कर रही है, ठीक है। रिस्पॉन्स इसलिए नहीं कर रही है, मेल चिल्ला रहा है, कुछ भी कर रहा है, रिस्पॉन्स इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि इस फीमेल को समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है, इस सम, इसको समझ में नहीं आ रहा है कि ये कह, कहना क्या चाहता है। जैसे आ, आप ही हैं, आप कोई भी एक्ट कर रहे हैं सामने वालों को समझाने के लिए, लेकिन जब तक उसको समझ में ना आए मतलब बिहेवियर प्रॉब्लम है, ठीक है, बिहेवियरल, ठीक है। अगर यही झिंगुर को मैं यहाँ पे कर दूँ, यहाँ पे कर दूँ, यहाँ से चाहे, अ, करना है इसके साथ रिप्रोडक्शन या कर्टशिप बिहेवियर, तो ये क्या हो जाएगा, मैं ये कैसा बैरियर होगा, मैकेनिकल। तो ये कहाँ पे है आपका बिहेवियरल। और जैसे टेम्पोरल बिहेवियर, टेम्पोरल आइसोलेशन क्या होता है, जैसे यहाँ पे टाइम, जैसे कि जब एंथर मान लीजिए जब मैच्योर हो रहा है तो इस, आ, आपका क्या होता है, स्टिग्मा रिसेप्टिव नहीं है ग्रहण करने के लिए पॉलन ग्रेन को। तो जब मेल और फीमेल अलग-अलग टाइम पे मैच्योर हो रहे हैं या तैयार हो रहे हैं फॉर द कर्टशिप बिहेवियर, तो वहाँ पे टेम्पोरल आइसोलेशन, ठीक है, आप समझ गए ना। बिहेवियर मतलब मैं, अ, मेल चाहता है फीमेल को कर्टशिप के लिए, अ, अट्रैक्ट करना, बुलाना, लेकिन फीमेल समझ नहीं पा रही कि भाई मेल कह क्या रहा है। और टेम्पोरल में क्या होता है कि अलग-अलग टाइम पे दोनों तैयार हो रहे हैं, जब मेल का, मेल तैयार है तो फीमेल नहीं है, फीमेल तैयार है तो मेल नहीं है, ठीक है, ओके। अगले क्वेश्चन चलते हैं, which of the following is true for regarding Mesozoic era. तो Mesozoic era, age of reptile, age of fish भैया डिमोनियन है, ठीक है, कोनीफर भी होगा, तो ए बी करेक्ट होगा। अगला question, if one wishes to compare mean of two independent sample the appropriate test should be. तो देखिए मीन अगर आपको कंपेयर करना होता है इंडिपेंडेंट सैंपल का, तो इसके लिए स्टूडेंट टी टेस्ट का यूज करते हैं। ची स्क्वायर में ऑब्जर्व फ्रीक्वेंसी और एक्सपेक्टेड, ऑब्जर्व और एक्सपेक्टेड का वैल्यू निकाल के स्क्वायर से करके निकालते हैं, तो ये ऑब्जर्व और एक्सपेक्टेड के बीच का स्क्वायर करते हैं, और जो है आप पढ़ लेंगे। अगला क्वेश्चन है, in the analysis of variance
ANOVA one way model if the observe value of the F statistics is less than one the null hypothesis. देखिए ये होता है हाइपोथेसिस टेस्टिंग के लिए, नल हाइपोथेसिस कब एक्सेप्ट होगा कब रिजेक्ट होगा। तो एफ स्टैटिक्स की बात करते हैं तो एफ स्टैटिक्स में लेस देन अगर वैल्यू वन होता है, यानी 0.1 से लेके 0.9, 0.5 भी हो सकता है, तो इतना वैल्यू होता है तो वो क्या होता है, हाइपोथेसिस नल हाइपोथेसिस एक्सेप्टेड होता है। आप अच्छे से पढ़ लेंगे इसको कहीं से, आई एफ एस पे भी एक कोचिंग है, यूट्यूब चैनल है, वहाँ पे अच्छे से पढ़ाएँ, वहाँ से पढ़ सकते हैं। अगला question, the programming developed by N C B I searching sequence similarity in between organism. तो देखिए फास्टा सीक्वेंस क्या होता है, वो बेस पेयर होता है, जैसे ए टी टी सी जी, ये आपके पास है। आप ले गए एन सी बी आई पे, क्या होता है, N C B I blast करके एक होता है, ब्लास्ट में आप करेंगे N C B I blast option पे क्लिक करेंगे तो ये सीक्वेंस सिमिलरिटी जिस जिस ऑर्गेनिज्म से मिलेगा वो आपके सामने आ जाएंगे। तो वो ऑर्गेनिज्म के बीच अगर सीक्वेंस सिमिलरिटी आप खोजना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, उस सीक्वेंस का ब्लास्टिंग कराना पड़ेगा। ओके, अगला क्वेश्चन है, which of the following is not benefit or factual of the FASTA over BLAST. तो देखिए ये जो है कह रहा है FASTA scan smaller window size. हाँ, ये स्मॉलर विंडो साइज को, जैसे कि आप ज़्यादा वैल्यू को ले रहे हैं, ज़्यादा सीक्वेंस को ले रहे हैं, तो वो नहीं करेगा। It give more sensitive result. हाँ, बहुत ज़्यादा सेंसिटिव, बहुत जगह से चिंपैंजी का गोरिल्ला से, गोरिल्ला का ओरंगुटान से, ओरंगुटान से लीमर से, बहुत ज़्यादा जगह से ये लाके देता है information. It give less sensitive result, तो ये नहीं होगा। देखिए ये दोनों कंट्राडिक्टरी है, तो यही आंसर सही है। अगला question, which are the following is retrieval system. तो रिट्राइवल सिस्टम क्या होता है कि एक आपने सीक्वेंस लिया, एक सीक्वेंस को लाके आप ब्लास्ट करा रहे हैं, तो वही ब्लास्ट जो करा रहे हैं हर जगह से, जैसे protein database, DNA database, nucleotide database, plant में हर जगह से जो डाटा लाता है वो इंट्रेज का काम होता है। Entrez is a retrieval system. Researcher of which organisation है develop diagnostic therapy drug candidate for lung cancer. तो J N C S I R था, उन्होंने लंग कैंसर के लिए अभी अभी जस्ट ड्रग बनाया है। हम्म, J N C A S R. अगला क्वेश्चन है, as per researcher of U S N I H the tiny antibiotic for which from which animal is said to work against corona virus. तो लामा के ऊपर रिसर्च हो रहा था, U S N I H researcher ने क्या किया, उन्होंने पता लगाया कि कुछ लामा के अंदर ऐसे एंटीबायोटिक बॉडीज हैं जो कोरोना वायरस के अगेंस्ट काम कर रहे हैं। Okay, llama is the right answer here. तो यहाँ पे क्वेश्चन तो हमें 75 ही करना चाहिए, लेकिन कल मैंने 35 करा दिया, आज 45 तो ले देके बहुत ज़्यादा चार पांच क्वेश्चन एक्स्ट्रा हो गए जो कि मैंने बायो इन्फॉर्मेटिक्स और बायोस्टैटिक्स में बढ़ा दिए थे। तो यहाँ पे हमने सिंपली डिस्कस कर लिया है mock test 1 का क्वेश्चन, और आप देख, देख रहे होंगे कि शुरुआती क्वेश्चन तो ठीक ठाक थे, लास्ट के क्वेश्चन थोड़े टफ थे, एक्सप्लेनेशन भी हमने अच्छे से दे ही दिया है। हाँ, तो ओके, आप वीडियो के लिए लाइक का बटन दबा देंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर देंगे, और एक अच्छा सा कमेंट करेंगे comment box में कि आपको जो मैंने समझाया है समझ में आया कि नहीं, और मुझे क्या-क्या इंप्रूवमेंट करनी चाहिए। ओके, चलता हूँ मैं, मिलूंगा आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video.